वाहिगुजी का खालसा वाहिगुजी की फते पंजाबी ओडियो बुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरोतियानों मेरे मनेंदर कौरवलों प्यार परी साच्रीयकाद किताब 1984 अन्चित्विया कहर पाग पंदर्मा पना नंबर 274 पहली नवंबर दा देन चाड़ देना ही दिली दे वड़े खेत्रा अंदर सिखां दे समोहिक कतले आम दा व्यापक वरतारा अराम्ब हो गया सी इस वरतारे दी उगडवी विशेश्टाई एह सी के अलग लग थामाते कातला देना पते जरूर अलग लग सन पर हर जगां कतलो गारत दा पैटरन इको जहा सी जिस दे खासो खास लच्छन इस परकार सन पहला कत्यक्तूबर वांग ही अगले तेन दिना दुरानवी सिख विरोधी फिरकु हिंसा दी आगनू चोका देन ली सिख विरोधी अफवाहां दा सुचेत ते व्यांत बद रूप विच इस्तमाल किता गया जिस विच पुलिस दा रोल बहुत ही नंगा चिटा सी कुछ थामा ते पुलिस नो बकाइदा अपनिया जीपांतों इह पबलिक अनाउंसमेंट कारदे वेख्या गया कि आपके पानी में जहर मिला दिया गया है किर्पया पानी नहीं पीजिये दुजा पामे की सिख विरोधी हिंसा तो दिली दा कोई विखेतर महफूज नहीं रहा सी हर जगा हिंदू पीडावलों सिखाओं ते फिरकू हमले किते गए पर कुछ खेतरा अंदर इस हिंसा ने हदों वद वैशी ते केरनत रूप अक्तियार किता दिली दिया कुछ गरीब बस्तिया जिथे कती एक्तूबर नू पुरी शांती वर्ती रही सी अगले दिना दुरान पूरी तरानाल कतल गाहां विच तब्दील हो गेंगा सान साब नालों वद के नौना ते डुरोना खून खराबा कलियान पूरी मंगोल पूरी सुल्तान पूरी ते दिली चोणी दे खेतरा जो होया जिथे की ज़ादा तर समाज दे गरीब ते पच्छडे वर्गां दे लो करेंदे सान एहे खून खराबा करन वालियां पीडा विच वद गिनती आले दो आले दे गरीब ते पच्छडे हिंदू वर्गां दे सी जो कांग्रस पार्टी दे वोट बैंक समझे जान दे सान जिना खेतरा विच वद मद वर्ग ते अमीर वर्ग दे लो करेंदे सान उथे मुख तोर ते लुट मार ते साड फूक होई कतलो गारत काठ होई बिना किसे चतान फैसले ते देशा नरदेशां तों जनूनी पीडावलों अजेहा वखरेमा कार सकडा उकका ही संभव नहीं सी तीजा पूरव व्योंते आ वर्तारा सारिया थावा ते दंगा कारिया कोल सिखां दे करां वाना दुकाना ते कार खानिया दा पूरा वेर्वा सी हर जगा हमले कारन ते अग्गा लौन तो पहला सिखां दे करां वाना दुकाना होटलां सेन में आते फैक्टरियां वगेरां दी बकाइदा सिलसले बद रूप विच निशान दे ही किती गई सी स्कूटरा जां मेटा डोरां ते अते जांकियां थावा ते पैदल ही कुमरियां विशेश टोलियां ने इह कार जनबाया इस मनोरत लई चोन सूचियां राशन काड़ां ते स्कूला दे रिजिस्टरा आदे दी मदद लई गई यहुदियां दे महा नाश्टरा जिसतरा यहुदियां दे करांधे दुकाना दी पषान ड़े कार्ण्डा कार्ज असान बढ़ाया नाजियां ने इन लॉते बकाईदा निशान लाधते हुए थान उमें ही दिल्ली अंदर कहीं था वाते हमले करन तो पहला सिखांदी कराउंते खास निशान लादते गई सन एथो तक कि सिखांदी आपने माल की वाले ते किराय दे मकाना विच भी निखेडा किता गया हिंद्वा निमकाना विच किराय ते रैर हे सिखान दा समान लुटे आ जा लूहे आ गया प्रन्तु करानू साधन तो सुचेत रूप विच गुरेश किता गया सी पर तक है कि एना लम्मा चोड़ा वेरवा एक को रात विच ही तियार नहीं सी हो सकदा एहे वेरवा तियार करन दा अमल यकीनी तोर ते बहुत चिर पहिला शुरू हो चुका सी एहे ताथ इंद्रा गांधी दे कतल तो काफी चिर पहिला ही सिख पाई चारे दे विरुद रची गई किसे डूंगी साजिश दा पेट खोल दा है चौथा जुल्मा दी इको शैली साड फूक ते कतलो गारतली हर एक जगा इको जहे टांग तरीके ते साधन इसमाल किते गए हर जगा खुनी पीडा दे सिरानू चड़े जनून दी तासीर इको जही सी उना दे नारेयां दे बोल ते किलकारियां दा शोर इको जहा सी सबना दी चाकनी इको जिनी मन हूस ते डरोनी सी सारियां कोड लोहे दियां एको जहियां राड़ना सान सारियां थामा ते अगा लोन ली मिटी दे तेल डीजल ते पेट्रोल दे अगाउं परबंद किते होय सान बहुत सारियां थामा ते अग्गा लोण ले इको तरां दे चिटे रंग दे पाउडर नुमार सानिक पदारत दी वर्तों की ते जान दिया चोखियां उदारना सामने आईया हर जगां सिखानों जाननों मारन ले जो टांग तरीका अपनाया गया ओहो बे हद करूरता परयासी अजेहा बहुत कट होया जदो किसे सिखनों सद्धा इको सट्टे कतल करदता गया हुए जाननों मारन तो पहला लोहे दिया राड़ा जान चेना नाल उना दे सिर फेहे जान दे फिर लहू लुहान जिसमा उते मिटी दा तेल छिटके जान दा ते उस्तो बाद जियोंदयां दे गणा विच टायर पाके अग लादती जान दी सी कोई वी कतल खामोशी दे आलम विच नहीं सी होया हर जगा सोने सुनक्खे साबत सूरत सिखान अग विच पजदे ते तड़फदे होये वेक के हत्यारियां पीडावलों खुशी विच चांगडा पाईया गईया इक गुजराती हिंदू औरत रतना बेहन जो पहली नवंबर नो रेल राही बढ़ोदा तो दली नो आ रही सी ने दस्या की सवेरे कोई दास जा साड़े दास वजे दे करीब तोगल का बाद दे रेलवे स्टेशन उते पारीगिंती विच गठे होये हिंदू हजूम ने रेल गड़ी नो जवर दस्ती रोक लिया सी बाहर प्लेट फार्म उते बेहद डरोना शोर पैरहा सी कुछ लोका ने डार्दे मारेया जल्दी नाल डब्यां दिया खड़किया ते दरवाजे बांद कार लए सान पीडा ने डब्यानो अग्गा लादे इंद दिया तमकें जतिया आठधास नौजवान मुड़े साधे डब्य विच कुस आए उनना ने हथां विच लोहे दिया राड़ां फड़िया हुईं सान छेती ही होर मार खुंडिया पीडा डब्य अंदर कुस आईया उनना ने सिख मुसाफरा नो चुण चुण के डब्याँ चु बाहर कड़ना शुरू का दथा एक बजुर्ग सिख नो केसां तो फड़के तू लिया गया ते उस दे सर विच जोर ना लोहे दी राड़ मार के इस नो प्लेट फाम उते सुट लिया फिर उना पेला उस दे सर दे वाल कट सुटे अते उस तो बाद उस उते मिटी दा तेल पाके अगला दती गई ए बड़ा ही हॉलनाक द्रश सी अग विच साड़ रहा उह बजुर्ग लगातार बूद हाई करी जा रहा सी बाहर प्लेट फाम उते साड़ रहे उस दे जसंदा तुँआ सारे डब्बे अंदर फैल गया सी ओह चाकी मिन्नू कदे नहीं पलनी प्लेट फाम उते जमा होई पीड कातला नू लगातार हला शेरिया दिन्दी रही कईया थावा ते निर्दैया वल्लों बुरी तरा जखमी होए ते पीड नाल करा रहे सिखानू जानो मारं तो पहला उना दिया अखा नोच लेण वरगिया दिलकम बाउ वारदाता आम वापरिया जे कर अग विच साड़ रहे किसे सिखने कातला कोलों पाणी मंगन दी गु तो फड़के करां चो बाहर खिच ले आंदा गया फिर बहुत ही बुरी तरा कुट मार किती गई उना दे सर मुन दते ते दाड़ियां साड़ दतियां गया ते फिर जिमें एह फुटबाल दा मैच होवे उनानू जमीन ते गेर लिया गया अते गंदिया नालिया विच पड़ी गई सी अंगा नालो अंग जुदा कारदते गय सान अखा नोच लिया गया सान ते जियोंदया नू ही जिलादता गया सी पंजवा गुर्दवारे बने चोणवा निशाना विच एहे एहम तत्थ नोट किता सी कि हर इलाक के अंदर ही दंगा कारिया दा रोज सब नालों पहला गुर्दवारे उत्ते नाजल होया सी एहे तत्थ अमिया राव अर बिंदो कोश ते एन डी पंचोली ने वी बियान किता है हरजी मलक ने वी इस तत्थ दी तस्दीक कारदया लिखिया है कि ब्ल्यू स्टार दी तरह सारी दली दे गुर्दवारे ताड़विया दे पहले निशाने सी सिटिजन्स कमिशन ने अपनी रिपोर्ट विच एहे एहे एहम इंकशाफ कीता कि दली दे कुल साड़े चार सो दे करीब गुर्दवारे नो तकड़ा नुकसान पचाया गया जहां पूरी तरह तबाह कर दिता गया सी इकल्ले जन्क पूरी इलाके विच ही 14 गुर्दवारे नो अग्गा लाइया गीना सान कमिशन मताबक पारत अंदर फिरकू हिंसाद इतिहास विच एहे पहला मौका सी जदों तार्मक अस्थाना उते तर्तीब बद हमले किते गए दिली देक सिख विदवान डाक्टर जस्पाल सिंग ने इस वरतारे दा जिकर कारदे हो लिख्या है कि एच्थों तक की ओहो महान पवित्तर इतिहासक अस्थान जिते हिंद दी चादर तलक जिने उदे राखे श्रीगरुतेक बहादर जीदे तारदा सस्कार किता गया सी गुर्द्वारा रकाब गंजनुवी हिंसक पीड ने अपनी वहिश्त दा निशाना बनाया कोई तब का इतना किर्टकन हो सकदा है इस दा अंदाज़ा इस कटना तों पहला नहीं सी लाए जा सकता एह वर्तारा दली तक ही सीमत नहीं रहा सी हिंदू फिर कूपने दा एक नोना पक हर जगां उजागर होया कानपुर शहर दे कुल पंजा दे करीब गुर्दवारें चो मश्कल नाड एक दो गुर्दवारे ही बचे होन गे जिना दा कोई नुकसान नहीं सी होया बाकी सारयां दी जान ता पानतोड कीती गई दे जाम बाते अनौ शिरी गुरु गुर्दवारे नु लाइ गए गई अगनार शिरी गुरु गुर्दवारे दे दर जनतो वड शिरूप पुरी तरा साड गे सन इसको लावा आले दोरे दे लाके अंदर चार पैंज होर गुरदवारे वी अगला के लूद ते गैसन बिहार दे पटना शहर अंदर फिर कुच नूनीयाने गुरू गोबिंद सिंग जी दे पटना साहे बंदर गुजारे समेना सबंदत एक गुर्दवारे नो वी अग लोनतों परहेज नहीं किता सी हर्याने अंदर अनिका थामा ते गुरू करा नो अगा लाईया गिया पलवल देक गुर्दवारे विच सुते पे गरंथी ते एक यातरी नो मंजियां ते बन के अगला के जियोंदया साड़ दता गया सी इसे तरह गुर्दवाओं ते रवाड़ी दे लाकियां विच कहीं सारे गुर्दवारे नो नुकसान पहुंचाया गया उत्तर परदेश ते होरना राज़ा अंदर वी अजहियां वारताता वड़ी गंती विच होया अमिया राओ कोश ते पंचोली ने इस फिर्कू कारे दी व्याख्या कारदे होई लिख्या है कि किसे सिखले गुर्दवारा उस दी नहचा प्रेम पाऊ ते दीदा दिलेरी गल की उस दीया सारीया मान तामा दा परतीख है जो दो गुर्दवारा टाठ गया ता ओहो वी इस दे नाड ही टै जानदा है ताडविया वल्लों पहला उस दा नैतिक बाल तोड़या गया ते उस तो बाद उसनों जिसमानी रूप विच पन्या गया एही वज़ा सी के हर जगा पहला गुर्दवारे उत्ते हमला किता गया ते उस तो बाद सिख्छा दा कतल किता गया सी गुर्द्वारे नो साडन दे नाल ही फिरकूपी डाद्वारा बहुत सारिया थामाते श्रीग्रू ग्रण साहिब दे सुरूप दी गिनमत के अते बेहद कटिया टंगा नाल कीती गई को और ब्यद्वी ने सिख्खा नो साब नालों ज्यादा दुख पहुंचाया एह एक जेही गालसे जिस दी सिख्खा ने कदे कलपना भी नहीं किती सी किन्ने ही चश्म दीद गवाहा ने इसके नोने तत्थ दी तस्दीक किती है के ताडविया ने कई जगा शिरीग्रू ग्रण साहिब दे सुरूप नो अतियंत नफरत नाल ठुड़े मारे हवाच पने पाड़ के खिलार दते गए इना फटे खिलरे पनेया नो पैरा हेट मदोल्या गया ते कई ठावा ते अजेहा कुछ कीता गया जसता जिकर करना वी मुश्कल है पारत अंदर फिरकु दंगे बहुत होए सान पर किसे फिरके देता आर्मिक ग्रंथ दा इस तरह गिने को हरकत नहीं हो सकती अजेहा कर्म जुरूर ही किसे वद डूंगी ते वदेरे बुनियादी नफरत दा पर गटावा कारदा है छेमा तार्मक चिन्ना दी बेदबी लगपग हर जगा हिंदू पीडा ने सिखान दे तार्मक चिन्ना विरुद उचेची नफरत वखाई सिखानों बेदर्दी नाल कतल करन तो पहला उना दियां पगगानों हवा विच उच्छालन ते साड देन अते उना दे केसा दाडियां नो जबरन कुतर देन दियां कटनामा बहुत ही व्यापक पैमानने ते वापरियां एहे करतूत कादियां हिंदू पीडावलनों खुशी विच किलकारियां मारन अते चांबडा पाए जान दियां रिपोर्टना आम मिल दियां हन इस्ट विनोध नगर दियां कुझ विद्वावा ने अमिया राओ ते उस दे साथियां नो अपनी दर्दनाक विथ्या बियान कार दिया जस्या की पहली नवंबर नू यूपी दी सरहद वाले पासियों खदर दियां दुद्ध चिटियां पुशाकां वाले कांग्रसी वरकरा नाल पर यां हुआ दो बसा आईयां जो कालोनी दे सामने सड़कुते आके रुक गियां एहे वरकर इंद्रा गांदी दे अंतिम दर्शन करन चले सान हुआ काली नाल बसां चो उत्तर के कालोनी अंदर आको से अते उना उत्ते पहला ही चौकी गिंटे विच गठे होई मश्टंडियां नू नाल लेके सिखां होते वैशी हला बोल देता इंद्रा गांदी दी मृत तक दे दे दर्शना नू जानतो पहला उह कालोनी दा जो हाल बनाके गए राम जेठ मलानी ने उस दा खाका इस तरह खिचया है जदो असी विनोध नगर दी तर्फ मुडे ता सडक दे पार एक अनपशाती लाश पई वेखी उत्थो लंग रहे लोका ने जिना ने सब कुछ अपने अखी डठा सी सानो दस्या की ओ लाश विनोध नगर दे ही रैन वाले के सिख दी सी जिसनो मारन तो पहला कातला ने उस दा मूँ सेर मुन दता सी ते फिर ज्योंदे नो ही मिट्टी दा तेल पाके साड़ दता सी गड़ी विच किनिया ही जडिया हुए लाशां विचिया पया सान जो जहरा रूप विच सिखांदीया सान जिना दे लंबे कटे हुए वाल लाशां दे कोड़ पैसन कुझ ही कंटे पहला विद्वा कारदतियां गईया, दुख्यारियां, सिख और ताने दस्या कि हत्यारे सिख्ए दे वाल कटन विले उना नू मशकरियां कार देते मोने, मोने, मोने कहके उना दा मझाक डूँदी रहे सिखा नू नचन लई मजबूर करके हत्यारियां दी पीड जांगली हसा हस दी रही अखीर विच उना उत्ते मिटी दा तेल छड़क के अग लगा दती गई एक बजोर्ग सिख औरत ने दस्या कि उस दे पोत्रे नू पहला गंजा किता गया ते फिर उस दे वाल उस बद नसीब दादी नू पेश किते गई BBC दे रिपोर्टर सतीश जैकब ने दो नवंबर नू तरलोक पुरी दे बती नंबर बलाक विच जाके वेख्या कि हर कार दे वरांडे विच लाशा बिखरियां पेगा सान जेडियां की जहरा तौर ते सिखा दिया सान क्योंकि उना नू मारन तो बाद उना दे केसा नू काड मात पादते सन विखे कतले आमदा कारोबार निर्विगन ने प्रे चाड लें तो बाद जियोंदे बाच रहे सिखा नू स्थानक ठाने अंदर जानवरा वांग तूड दता गया सी 33 नवंबर दी गल है जदो ठाने दार ने एक नाई नू ठाने अंदर बुला के सारे सिख मरदां दे केस जबरी कतल करवा दते सन उत्तों होर सितम एहे की नाई नू वाल कटाई दे पैसे वी सिखा दियां ही जेबां चो दते गये सन 21 रुपे प्रती व्यक्ती दे हिसा अबनाल नाई नू खड़े पैर ही 500 रुपे दी कमाई हो गई सी पहली नवंबर नू जदों तुगल का बाद दे रेलवे स्टेशन उत्ते हलकाईया हुईया हिंदू पीडावलों सिखा नू गड़िचों लाके बेरेमी नाल कतल किता जा रहा सी ता एक सिख भीबी ने कातलां दे मिनत तरले करके रोंदेया कुरलां देया अपने नौजवान पती दी जानता बखशा लई सी पर हिंदू दंगाकारिया ने इस रहम दी जो कीमत वसू किती हो कतल नालों कट नहीं सी जान बखशी दे इव्द विच उना जद्दकार के उस दे सिख पती दे केस कतल कार दते सानते पागनू अगला के साड़ दता सी तर लोगपुरी विच एक दुख्यारी मानू जद पारी तलाश करन तो बाद अपने सोड़ा साला दे पुतर दी लाश एक गड़ी विच पई होई मिली सी ताहे वेक के उस दी ता निकल गई सी के ना सर्फ उस दे जिगर दे टोटे दा अंग अंग वड़ेया पया सी सगो उस दे हाथ विच पाया होया कड़ा वी टुकडे टुकडे होया बिखरया पया सी यानि की फिरकु जलादा नू उस अलूई जिंद उत्ते जुल्म टाके ही राज नहीं सी आया उनना ने उस दे कड़े उत्ते वी बराबर आपनी फिरकु वियो लाई सी परसिद पतरकार मरहूम इवान फेरा ने भी हिंदू दंगाकारियां दे सकनोणी फिरकु मान सिक्ता दा जिकरकार दे होया लिख्या है कि बहुत सारे मामलियां विच मक्तूला दे सिर मुन दते गया ते मारन तो पिलना उना दिया दाडियां नू अग लाके लू दता गया जिमें की केंदरी वजारत दे एक सीनियर सिख अफसरदा कहना सी के एह सारा पाप सिखा नू जलील करन दुबेल बनौन तिप विक विच उना वननो कोई मोडवा हमला करन दी संबावना नू खतम करन लई गिनमत के किता गया सी टाइम्स आफ इंडिया दे एक पत्रकार ने कतलो गारत दे चाटबाद जद फराश बजार विखे स्थापत कीते गए एक राहत कैंप दा दौरा कीता था उसनो पहली नजरे ओहो एक हिंदू कैंप नजर आया क्योंकि उत्थे शारनलेंड वाले बहुत सारे सिख मर्दा न कतले आम दुरान अपनिया जाना बचाउन ले मजबूरी वास अपने मूसर मुनादते सान। अपने केस कतल कराउन ले मजबूर होये जां कीते गए इना बद नसीब सिखा दे मांदी वेदना नू जया जेतली ने इना शब्दा विच परगड कीता है। स्वै मान मन आत्मा ते आबरू दा जोकान हो चुका सी ओहो साफ नजर आ रहा सी। उना दे मना अंदर अपनी खुसी होई शान नू वापस मोड ले ओन दी फौरी इच्छा ते तीबर तांग पैदा हो गई सी। सत्वा और्ता नाल वैशी सलूक किसे एक फिरके दे लोकांवलों किसे दूसरे फिरके दे लोकांवरुद कीती गई समोहे का हिंसा दे अमल दोरान पीड़त पाई चारे दिया और्ता नाल कीता गया सलूक। उस हिंसक वर्तारे नु समझन विच बे हद सहाई हुंदा है। इस तो ना सिरफ हिंसा दे मनोर्था दी टो मिल जान दी है सगो नाड ही हिंसा करन वालियां ताकतां ते ततां दी मान सिकता ते सदा चार दीवी पर तक चलक मिल जान दी है तर लोकपुरी दे बती नमबर बलाक दी पंताली वर्यां दी गुर्दीप को और द्वारा मदू कश्वर नू सुनाई गई दिल चीरवी हड बीती चो हिंदू फिरका प्रस्ती दा सारा कुछ परगट हो जानदा है। मैं उस दिन रोटी नहीं पकाई सी मैं केहा पुत साब लोक मातम मना रहे हन उह साड़ी वी माता से उसने सानुए थे वसाया मेरा रोटी पकाऊ नू जी नहीं कारदा। सालन दे जवान मुंडे नू बाहर के सिटन लगए। ओह मेरे पिछे लू क्या होया सी उनना मेरे कपड़े पाट दत्या ते मेरे पुत्तर दे सामने मेनू अल्फ नंगा कार दता। जदे हे मुंडे मेरी पात लुटन लगए था मेरा बेटा रोण लगते है। उसने किहा बड़े भाई ऐसे मत करो एहे मेरी ही मा नहीं तुम्हारी वी मा की तरह है। पर उना उसे था मेरी पात लुटी मेरे अपने कार विच मेरे अपने बेटे दे सामने। उहो सारे जवान मुंडे सन शायद आठ जने होनगे। मेरी इज़ित लुटके उहो चले गए अते मैं अपने बेटे नू लएके दूसरी यां तीम यां विच जा बेठी। पर उहो फिर आए ते मेरे उसे बेटे नू कसी इटके लाए गए। गली दे सिरे ते ल जाके उना उसनू लाठिया नाड़ मारया ते मिटी दा ते लपाके जौन दे नू जला दा। मैं उसनू बचाउन दा येतन किता परोना में नू चाकू मार के मेरी बाँ पान दती। मैं उस वेले बलकुल नंगी सां। मैं किसे तरह एक चादर लब के अपने दूआले लपेट लई। जे मेरे तान ते एक भी कपड़ा हुंदा ता मैं जाके अपने पुत्तर उते डिग के उसनू बचाउन दा येतन कार दी। मैं अपने टबर विच्चों कटो काट एक जणे नू ता बचा लें दी। चारां विच्चों एक भी नहीं रहा। उस दे कहन नुसार उस दे गौांड रेंदियां तीमिया जो कोई भी तीमिया जेही बेपती तो नहीं सी बची। नौदास वरियां दियां कुडियां नाडवी बलतकार किते गए। उसने अपने अखीं एहे कोकार महुंदा वेख्या। ताडवी पहला मर्द मेंबरानु कर आचों बाहर खिचके अग्याला के साड़ दन दे फिर ओहो औरतानु के सीट के बाहर ले जान दे जदो करानु लुटिया जान दा सी ता औरता नाड कईं कईं वारी बलतकार किता जान दा सी बलतकारियां ने बुड़ी ते जवान और दा फर्क नहीं विख्या नंद नगरी विच एक असी वर्यां दी बर्द औरत ने एक समाज सेवक नो दस्या कि उस दी वी पत लुटी गई सी तर लोकपुरी विच कई बुढ़ियां जनानियां नाड़ोना दे टब्रां दे सामने वार वार बलतकार होया वी सालना दी बेबी नादी एक नवे आई पर जवान औरत ने दस्या कि साड़े टबर विच कुल छे जी सन मेरा पती ते जेठ दो में मार दते गे होना सी तनतीमियां ही रह गई यहां शाम चार वजे साड़े मकान ते हमला किता गया ते सारी रात लड़ाई होंदी रही मेरे पती नो पहला कु उना मेरे कपड़े पाड़ सुटे दंदा नाल वड़ेया ते नौंदरा मारिया दास वजे रात नू लेके गए ते सवेरे तिन वजे छड़ेया मैं जो दो वापस आई ता बलकुल नंगी साँ उना मेरे सारे गैने गटे खोल ले साँ वो मेरे तांतीक कपड़ा वी छाड के नहीं गए सडकते में नू किसे दी चादर मिली मैं चादर वलेट के चिला पेंड़ दी तरफ चाल पई उत्थे मैं अपने रिष्टेदारां तो कुझ कपड़े ले तरलोग पुरी दी ही एक होर पीडत सिख बीबी जान की बाई ने मिश्रा कमिशन नू सौंपे हलफिय ब्यान विच बलत कारिया दीक पेड़ दुआरा वखाईी की दृंध गी दा हाल ब्यान कारदे हो सिया की दंगा कारिया ने सिख बीबी आनो तम कावंदे होए हुकम दता सी के सन्नू अपने खावंद कहो असी तुहडे मर्द हां असी हुन तुहड़ा जलूस कड़ांगे क जो न थोड़ा वड़ा गुरू कि थे गया। तुसी हुन कुतियों तरलोकपुरी दा ना लेना चाड़ देओ। मुड़ के ऐथे कदेना ओना। चिल्ला पिंड विच चलो, नहर विच उत्रो। चिल्ला पिंड विच लजाके वी ओह साड़ेना लगातार गाल मंदा कार दे रहे। एहे कैंदे रहे कि कुतियों थोनू किते टोई नहीं मिलनी। असी लुटियां पुटियां ते करलोंदियां हुईयां अवारा कुम दियां तरलोगपुरी दी ही एक होर औरत जो चार बच्चेयां दी मा सी ते जस दे अठारा वरेयां दे पारजवान पुतर नूस दे समने ही बेरेमी नाल कतल करदता गया सी ने दस्या की पहली नवंबर नू जद उना दी अपनी ही बस्ती दे हिंदुआं अते आले द्वाले दे पि जंद यतन कीता ता दंगा कारियां ने बगे आडा वांग उना दा पिछा करके छेती ही उना नू नेडे पैंदे एक ड्रेन विच जाद बोचिया अते फिर उना सबना नाल उस वेले उत्थे ही समोहिक रूप विच बलत कार किते गए उहरोंदियां करलोंदियां दृंदि कारके उनानों मौके ते मुझूद पीड विच्चों अपो अपनी पसांद दे मर्दां दी चोन करन ली किहा गया फिर सारियां दी वार वार पत लुटी गई उस चारां बच्चेयां दी मान नाल दास जणियां ने खेखा दी सी हेवाना ने अपनी हवस बजा लेंड तो ब मैंड तारा सैगल ने शुगल मेला कार रहे दरिंदेयां दोारां बुडियां जवान ते गरब वती औरतां तो लेके अठ अठ नौन सालां दियां बालडियां नाल कीते गए अन्मनुखी कारें उते वेले दे हाकमानों करारी फटकार पाई है इस तरह सिख बिबियां नो स उतरां ते वीरा नो जियोंदेयां साड़ दता गया से इस उपदर दे छेती ही बाद राहत दे काम विच सरगर्म होयां कुछ रोशन जमीर औरतां ने अपमान ते सितम दियां मदोलियां इना सिख बिबियां दे मुहों उना नड होयां अन होनियां दी हॉल नाक वित्या ता उना दे कलेजे मून हो आगे सां। बाद विच जाके कई सालां दे वक्फे पिछों पढ़ लिखके प्रोड होई एक उच वर्ग दी चैतन बुद्ध ते सूखम पावी सिख औरत ने जिसने नवंबर उनीसो चरासी विच आप वीक वक्री शकल विच सिख विरोधी फि बंदत परकाश्त हुनियां रिपोर्टां किताबां ते पड़तालियां कमिशना दियां कारवाईयां विच कल्लू का रेदे इस बेहद किनोने पाखनू रड़क में रूप विच अन गोड़यां किता गया है इना औरता नाल बीते संता आपनू अजे तक ना ता चंगी तर नाल कलमबद ही किता गया है बौतियां रिपोर्टां विच इस अनमनुखी कारे दा चल्वा जिहाद जिकर ही मिलदा है अते ना इस उते अजे तक कोई कानूनी कारवाई ही होई है किनी गिलानी ते दुख दी गाल है कि अजे तक किसे दोशी उते बलतकार दा इक वी इह परगट होया है कि सिख विरोधी फिर को हिंसा दे इस दावानल दा सेख सिख समाज दे सारे वर्गाते अंगानू सेना पया जिना दियां जाना बाच रहियां उना दियां जैदादा उजड़ गईयां जो सिद्धे हमलया तो बच रहे उना नू सेहम ने काईल करी रख्या जेड़े लोग इस कतलोगार तुते कारण अते नतीजे दा सिदान्त लागू कारके पंजाब अंदर ली सिख हिंसा नाल इस दियां कडियां जोड़ दे हन उना कोड इस तातदा की जवाब है की हत्यारियां पीडाने सिख समाज अंदर ले उना तत्तानू भी नहीं बक्षिया जिनादा ना सिरफ पंजाब अंदर लीयां खाड कू सिख वारदाता नाल कोई दूर दावी वास्ता नहीं सी सगू जेड़े उस खाड कू कुचल देन दी सरकारी हिंदू रण नीती दे मोरे बने होई संद। मिसाल वज्जों दरबार साहिब ते फोजी हमले तुबार टठे होई अकाल तक दी मुढ उसारी करन लई सरकार नू निरलाज पुणे नाल अपनिया सेवामा अरपत करनवाले नहांग मुखी संता सिंग 96 क प्रोडी दे निज्जी सहाइक रण जोद सिंग अते उस दे होर किन्ने ही साथी वी हिंदू फिरका प्रस्ती दे दैंत दा खाज्या बन गई सान। हजारां होर सिखा मांग उनानू वी उसे निर्दई पुणे नाल कतल कर दता गया सी। जून 1984 विच हिंदू हाकमा वल्नों सिखा विरुद आपनी फिरकू वेहोलाण लई। पहला अकाल तक साहिब नू टैंक का नाल थे कार देना ते फिर आपने सपाप उते परदा पोशी करन लई। उस दी मुड उसारी करन दा पर पंच रचन दे करम ने सिखा दे हर दे आं इस कंपनी नू दता गया सी। उस उते एह मेहर उस दी अपनी किसे ल्याकत करके नहीं बल्कि उस दे बाप हर बंस सिंग दी नेक कमाई करके हासल होई सी। हर बंस सिंग पहला सिख विदवान सी। जिसने वक्री सिख कौम दी तारना ते खालस्तान दे विचार वरुद सब तो पहला सदान तक मोर्चा खुल्या सी गुपाल सिंग दर्दी तो इलावा ओहो एकको एक अजिहा सिख विद्वान सी जिसने दरबार साहिप ते फौजी हमले दी पूरी बेश शर्मी नाल हमायद किती सी इस प्योपुत्तर जोडी नूनी सुचरासी दे काले नवंबर दे पहले तेन देन दन दनों दे फर दे कातलां दे गरोहां कोणों अपनिया जानना बचाउन ले होर ना दे करीं जाके सिरलकोना प्या सी नाल ही हुन सरदार तर लोचन सिंग जिसने जून चुरासी तो लेके एक्टूबर तक लगा तार पांज महीने सिखादियां तार में कत ते राज सी संस्थामा उते सरकार प्रस्त तत्ना दा गल्बा स्थापत करन ले दिन रात इक करी रख्या सी दीवी सुन लवो कति टूबर शाम नू ग्यानी जैसिंग दी दिल्ली दे पाल्म हवाई अड़े तो मेडिकल इंस्टिट्यूट तक दी यात्रा दुरान साधियां दोवे कारां एक जिस विच राष्ट्रपती दा सकतर बैठा सी अते एक जिस विच मैं बैठा सी बुरी तरह पीड़दा शिकार होया मैं केवल ड्राइवर दी हुश्यारी कारण ही बाच सकया जिसने मिनो बड़ी फुर्तिनल कार पहुंचाया केंदरी होम मिनिस्ट्री अंदर साब तो उच्चे रुतबे वाले सिख असर सरदार गुर्देव सिंग गरेवाल जो अकालियां प्रती आम करके अते सांत जर्नाय सिंग पिंडरा वाले प्रती खास करके मन अंदर तिखी करना राखदा सी अते जिसने सेयुक्त सकत्तर दी हैसियत विच तर्मिद मोर्चे दुरान केंदर सरकार दियां सिख दुष्मन नीतियां नू लागू करन विच उच्छाही पूमिका नबाई सी नाडवी जो बीती उसनू पढ़के हर संवेधन शील व्यक्तिदा मान दहल जानदा है गुर्देशीं गरेवाल दी पतनी पाली गरेवाल ने 21 साला बाद जाके अपनी थी जोती गरेवाल नाल उना मनहूस कडियां दी याद इस तरह संजी कीती मैं संताली दी वंडवी वेखी सी मैं नू पता सी की कुछ वापर साखधा है फिकरानि मैंनो के लिया सी मेरी हालत उसे तरह हो गई सी जिहोज़े संताली वेले मेरी माधी सी जिसनों अपनिया तेनतियानों संबालना प्या सी अज 1994 विच अपनिया दो तीयान दी जिम्मेवारी मेरे अपने ही सरते सी मैं बहुत सोचिया की की किता जावे मेरे पती गुरुदेव नो परशाशन ते जादा ही विशवाश सी पर जद उसनों टेली फोन ते पता लगया कि साड़े नेडे ही जस्टिस चड़ा दे का ते हमला हो गया है ताँ उहो भी फिकर मंद हो गया पुलिस दी सहायता लैंड दी उसने डी आई जी रिजिंदर सहाय नो फोन किता अगो जवाब मिलिया सर मैंनो अस्सोस है की असी तो हड़ी मदद नहीं कार सागदे सानो प्रो हुकम है सहाय दे एह शब्द सुन के उहो है लगया होन उसनो पता लगया की दली विच की होन जा रहा है मैं गुआंडियां दे कार गयी अते उननो पुछ्या की की ओहो आज दी रात मेरियां ती आनो अपने कार राख साकदे हन पर उनना जी जवाब ने मेरे पैरा हेट हुन जमीन कार दती आखरकार उहो है ता हिंदू ही सन अते असी सिख उना सिद्धा जवाब दे देता माफ करना असी नहीं रख साकदे मैं नो बहुत गुस्सा आया फिर असी सारे जणियां ने गुरु महराज दा आस्रा तक या ते राड के गुरु गरंद साहिब मुरे अर्दास कीती उस्तोबाद मैं खाना त्यार किता TOP पर किसे ना खादा पहली नमबर तक सानू काफी पता लाग गया थी ने दिल्ली सार रही थी ने सिख उन्व को को के मारे जा रहा थी मैं बहुत ज़ादा डार रही सी फिर मैंक होर गवांडी देका रगई है थे उना कोड़ों पिस्तोल मंगया मैं सोच्या कि जे पीडाने हमला कार देता ता में तुहनों सारे नु मार के अपने आपनों गोडी मार लवागी पर उना ने वी जवाब देता सगों गवांडन अगो कैन लगी तो हनु पता है कि सिख वड़ी पदर ते हिंदुआ नु मार रहे हन जम्मू वलो गड़ियां लाशा नाल पर यां आ रहे हन मैं उनी पैरी वापस आगे साड़े कारदो किरपानस हन मैं सोचा कि जी लोड़ पई ता इना नाल ही अपने आपनु वड़ लवांगे फिर मैंनु एक होर स्कीम सुझी मैं तिलना वालियां डबियां ले आई उना नाल कारदे परद्याने बहुत जल्दी अग फाड़ लेनी सी साड़िकार विच अगलोन वास्ते होर कुझ भी नहीं सी मैं तेनु समझाया कि जदो पीड ओंदी दिखे ता दबा दब तील बाल के परद्यां ते सुट दे मी गुर्देव तुहानु दोहानु अपने दो ही पासें बठा के बामा विच लेके सारी रात जागदा रहा मैंनु नहीं याद कि तुसा आपस विच कोई गल कीती सी जा नहीं अगली स्वेर सानु मिस्टर एक्स ना लुकालिया दा फोन आ गया कि हुण तुहानु डरना नहीं चाहिदा क्योंकि पीडां दे आगुआनु कैज़ता गया है कि सरकारी बंगलियां ते हमले नहीं करने जो तो साड़ी वड़ी नौकराणी कामकरन आई तक हैन लगी बड़ा मज़ा आ रहा है अज जमना पारों कपड़े आ रहे हैं जो बहुत सस्ते मिलन गे मैंनु एह वी पता लगा कि साड़ी चोटी नौकराणी महले विच कह रही है कि गरे वाला ने इंद्रा गांदी दी मौत ते खुशी मनाई सी किन्नी मूरक सी ओह औरत गुर्देव नल काम कार रहे जां कार दे रहे किसे वी व्यक्ती ने साड़ा हाल चाल ना पुछिया रातों रात ओह हिंदू बढ़ गए सन अते असी सिक कई महिने तक लोकांदा साड़े नाल विहार चंगा न रहा एक दिन तेरी पैन पृती कालिज तों वापस आई ता ओह बहुत ही पकी होई सी कैन लगी रब करे मैंनू कितेयों बारूद मिल जावे मैं केहा की गल होई इस तरह दे अगलना क्यों करन लग पाई है उस दा जवाब सी मैं अपने कालिज दे दफ्तर नो उड़ा देना चाउं दी हां उथे लोक मेरे ना नाल लगए कौर शब्द ते जोर देके हाफते हम गुर्देव नो वी अपने दफ्तर विच हर तरह दे अपमांदा सामना करना पया हर कोई उसनों एक मामुली जिहा बंदा समझन लग पया सी बहुत ड्रॉने दंसान ओहो तुसी अपना समा गुर्दवारे बतान लगिया फिर तुसी रफ्यूजी कैंप विच जाना तुसी कुझ भी नहीं सी दासरिया की की होया बस रोई ही जा रहिया सी मैंनू ओहो दिन चंगीत रह याद है बहुत ही प्यानक देन सी ओहो प्रितिद एक दोस्तने साधी मदद करन दी पेशकश किती ओहो एक अमरिकन लड़का सी ओह साधी दुखनू समझ साकता सी शायद इस कारके की ओहो एक यहुदी सी सिख राजनिती अंदर सच्ची ते सुच्ची पांथ प्रस्ती नू रूपमान कार्दी जिस पंथक तारा नू फिर कुर जान कैके पंडया जान्दा है हर किशन सिंग सुर्जीत नालों वद उस दा कटड़ विरोधी ते दोखी होर कौन हो साकदा है जिसने अपने राज सी जीवन दी अद्धी सधी पंथ प्रस्ती दे सुच्चे जजबे नू पंडण निखेडन ते खदेडन दे अपवित्तर कार्ज दे लेखे लादती सी पहली नमंबर नू तीन मूर्ती हाउस विखे इंद्रा गांधी नू अपनी शिर्दांजली अरपन करन पहुंचे उस सुर्जीत नू हिंसक हिंदू पीड कोणू अपनी जान बचोनली पजणा पैगया सी उस दी अपनी जुबान नी सुनो उस दिन मैं वी अनेका लाशां विच्चों इक लाश बाण साकदा सी मैं नमुंद्री पद बसवा पुन्य अते समर मुखर जी अजे तीन मूर्तिपा वंदे वेडे विच्च ही सां की पीड विच्चों कुछ व्यक्तियानी मैंनू वेख लया वह मेरे वाल दोडे 5000 वक्तियान तो वाद दी एहे पीड सांग पाड में सिख विरोधी नारी लगा रही सी पीड दा एहे द्रिश ही बंदे दी डार नार जान कड लैन ली काफी सी मैंनू लग्या की हुन बाच निकलन दा कोई रा नहीं रहा मैं कामरेड नमुंदरी पद अते दूसरे साथिया नू केहा की मैंनू इकल्ले नू छाड़ देओ क्योंकि यहे बल्कुस पश्ट हो चुका सी के जे उनना ने मेरी कोई मदद करन दी कोशिश कीती ता हो भी हमले दा शिकार हो साक्डेशन पचंगी किसमत नू उसे समय एक CID अफसर मेरे वल पजिया आया ते कैन लगा कि मैं किसे तरह पाज के उस दी जीप कोड पहुंच जावा जो थोड़ी दूरी ते खड़ी सी सुरुजीत ने अगे दस्या कि अगले तेन देन उसनू पार्टी दफ्तर अंदर ही छुपके रहना पया सी सिक्स माज अंदर ले नामतारी वर्ग ने उनिसु संतालीतो बाद राजिसी खेतर विच कांग्रेस पार्टी दा लगा अतार पाक पूर्या 21 वंबर नू इंदरा गांदी नू शर्दा अंजली अरपन कारन गए नामतारी जथे नूवी जान बचाके चोराओं आंग पर जना पया गया सी 21 दिली दियां जमना पार दियां मुडवसेबा वस्तियां अंदर गरीब सिख वर्गा जिना विच्चों बहुते यांदा अकालियां जां सांत जनाय सिंग पिन रावाले नल कोई वाव वास्ता नहीं सी जना दी बहुत गिंती ता पंजाबी सिखा दियां सियासी मंगा दी वरोधी सी जो कांग्रेस दी पक्के वोट बैंक समझे जान दी सन उना नल वापरीत रास दी तो हर कोई जानू है होर किसे दी गालता चड़ो जेकर देश दा राश्टरपती एना देहल गया सी के ओहो राश्टरपती पावंतों बाहर पैर पाउन दी जुर्रत नहीं सी कार साकदा ता एहे अंदाजा लगोना ओखा नहीं के दैश्त दे उना दिना दुरान आम सिखां उत्ते की गुजरी ह होगी गयानी जैल सिंग दी लाचारी दा ते नाल ही निपन सकता दावी अंदाजा इस गालतों लाया जा साकदा है कि ओहो अपने एक नजदी की रिष्टेदार जो खुद एक एहम व्यक्ति दा जवाई सी दी ना सिरफ जान दी रख्या ही ना कार सक्या सगों उस दी लाश पंजाब राज बिजली बोर्ड दे चेर्मेन शिरी एन एस वसंत दी पतनी दा फोन आया कि पटेल नगर विच उस दे जवाई शिरी वर्दी नो एक पीड ने कतल कर दता है अते उस दी लाश नो पुलिस कोडों लैंड ली बेंती किती शिरी मती वसंत दे फोन तो चट बा ही पारदे राश्वपती ग्यानी जैल सिंग दा फोन वी आ गया गया ग्यानी जी कैन लगे कि एहे ना समझी के पारदा राश्वपती तेरे नाल गल का रहा है एहे तेरा दोस्त जैल सिंग है जो तेरे नाल गल का रहा है मेरे करिश्टेदार शिरी वर्दी नो पटेल नग उखक्ते मेंबस पारलिमेंट वियुटे किसे उदेरे गांधी प्रति जिसस्ते वफदारी उत्ते कदे किसे ने उंगल नहीं सब्सक्ता क्यों bene उठाई पर पहली नवंबर नो एह नहीं सैंकडे उंगला उठियां वेख दियां वेख दियां उस दियां नजफ गड ओखला ते बदरपुर अंदर लियां कोका कोला दियां फैक्टरियां साड के स्वा कर दतियां गें इसनाल उस दा जो माईक नुकसान होना सी होता हो गया उसनो जिस निरादरी ते जलालत दा सामना करना पेया उस दा उसनो कोई काट दुख नहीं होया उसने पत्रकारा सामने रोण हाक का हुंदियां केहा मेनू बड़े अफसोस नाल कहना पैरहा है कि दल्ली दे मेरे किसे वी साथी MP कोडों इनना विना सरया कि ओहो फोन करके मेर हाल ही पुछलवे हिंसा दुरान होई मायक नुकसान ते अपमान सदका पारीमान सिक ओक्चों हो दल्ली दे उन्ताली सिख सनतकरा नाल राल के पर दानमंत्री नू दिते जानवाले एक अजेहे मेमरेंडम होते दस खतकार बेठा सी जिस विच सरकार द्वारा सिखां दी पर दानमंत्री राजीव गांधी को जाती तोर ते जाके कीरा वांग ना सिर्फ मौफी मंगनी पैगई सगों हजारा सिखां दियां लाशां ते पैरतार के परदानमंत्री दी कुरसी तक पहुंचे परदानमंत्री नू दलेर पर्ष कह के जान खलासी करनी पैसी महिंदर सि साथी दिल्ली दा मेर सी उसनू कांग्रेस पार्टिय ते इंद्रा गांदी दा अनिन पागतों दी बना ते दिल्ली दे मेर दे ओदेनल निवाजय गया सी साथी ने बाद विच दस्या की ओहो लेफटिनेट गवर्नर ना संपर्क करन लई अठारां के अंटेता की यतन कारदा रहा पर ओहो पता नहीं किते डुब गया सी कत्य एक्तूबर नो महिंदर सिंग साथी जदों हस्पताल विच इंद्रा गांदी नो शर्दांजली पेट करन गया सी ता उदों वी उसनों कार विच्चों कडीस के बाहर कड़न दा यतन किता गया सी 1992 तक डाक्टर मनमोहन सिंग दा राजनीती नाल कोई लागा देगा नहीं सी आर्थिक मामलियां दे माहर होन दी हैसियत विच लंबे चिर्तों कौम दी वडमुली सेवा निबों दा आ रहा है असी मियां विच जद उसने मुडतों दिल्ली स्कूल आफ एकनॉमिक्स विच पड़ोना शुरू कार दता ता उसने अशोक विहार विच आपना फ्लैट आपनी ती उपंदर को और अथे उसने पती जो की हिंदू सी नू सौंप दता सी आथे आप कॉलज दे प्रोफेसरां दे क्वार्टरां विच रहना शुरू का दता सी पर कर उते ना दा फटा मनमोहन सिंग दा ही रहन दता गया सी मनमोहन सिंग दी पतनी ने बाद विच खुश्वन सिंग को और इंक्शाफ किता की नवंबर चुरासी विच गुंडियां दी के टोली ने सिख दा मकान है जला देो दे होकरे मार दें अशोक विहार विच ले साड़े उस फ्लैट नू अगला के साड़ दें दा यतन किता उस मौके साड़ जवाई विजे बाहर निकला थे पीड नू ललकार के कैन लगा एहे मेरा कार है मैं हिंदू हाँ एहे सुनके पीड ने फ्लैट नू बक्ष दता सी खुश्वन सिंग ने इस उते मजा किया टिपनी कारदिया श्रीमती मनमोहन सिंग नू कहा सी कम आगया हिंदू जवाई जिस दे जवाव विच उसने हस के कहा सी हाँ कम आगया जेना बद नसीब सिखा दा कोई हिंदू जवाई नहीं सी ओह अपनिया जाना दे मकाना दोहां तो हाथ तो बैठे सम नवंबर 1984 तक सिखा नू फौजी सूर्मया दे रूप विच देश दी रख्या हित कीतिया अपनिया कुर्बानिया दा बहुत ज्यादा मान सी यह पावना सिखा अंदर एन्नी व्यापक ते एन्नी परबल सी के ओह अपने आपनो पारदे विशेश शेरी तसवर का दे सन कती एक्टूबर नू इंद्रा गांदी दे कतल नाल ही स्थती ने सिफ्ती मोड काट लिया फिर कुज नून विच अनिया हुईया हत्यारिया पीडा ने ना किसे सिख दी फौजी वर्दी वेखी ना उस दे मोड़े उते लगे स्टारां दा रोब मन्या ना छाती उते सजे हुए बहादरी दे तग मिया दी कोई प्रवा किती बाकी सिख वर्गा वांग ही सिख फौजीया नो भी करां ते रेल गड़ियां चों कड के उसे बेरेमीनल कतल किता जां जियों दे नू अग्गा लाके साड़ दता गया किनना करूर व्यंग सी के बाहर ले दुश्मनातों देश दी रख्या करन दा मान करन वाले सिख फौजीया नो देश दे अंदर ही अचानक उना दे दुश्मन बाण गए बहुग इंती पाई चारे कोड़ों अपनी रख्या करनी मुश्कल होगी सी स्टमबर उनिसो कहतर दी पारत पाक दी जांग दे हीरो जनरल जगजी सिंग अरोडा ते उस दी पतनी दी अपने कारंदर जान सरख्यत नहीं सी रही उनना अपने हिंदू दोस्त इंदर कुमार गुज्राल दे कारविच लोग के जान बचौनी पै गई सी स्टमबर उनिसो पैंट दी पारत पाक जंग दे कहोर नाइक जनरल हर बक्ष सिंग नू के से हिंदू दोस्त दे कारविच पना लें दा अपमान ते मांसिक संतापता नहीं चलना प्या पर अपनी जान ते अपने परवादियां औरत मेंबरा दी इज़त सिनमा दी रख्या क समया कि चुण चुण के बाहर खिच लें आँ किलकारियाें दे शोर विच उन उनू कुट कुट के बुरी तरह कायल काव देन आते फिर जियों देनू अग्ग नाके साड़ देनहा तर्फ द देनू वे के खुशी विच बागियां पौंड दियए वार्दाता ना जेकर हर गैर सरकारी परतालिया रिपोर्ट विच खिता गया है। परतालिया रिपोर्ट विच खिता गया है। जिस विच दस्या गया सी के किमे कैम्प दी निगरानी कार रहे अधिकारी पीड़ जवाना नू पत्तर कारां कोल अपनी विथ्या सनौन तों वर्ज रहे सनौन। अते किमे कोज जवान अते जूनियर कमिशन्ड अफसर वैशी जुल्म वेक के इन्ने सैमे होई सनौन। क्यों हो मुड़ फौजी ड्यूटी उते जानतों चीजिक वखा रहे सनौन। एक ठेहुन साड़ा कोई हाल नहीं रहे गया। फौजी डिकारिया ने सिख विरोधी फिर्कू हिंसा विच मरन वाले फौजीया दी नफरी सर्फ चौन्ती दसी है। जदों की परताप सिंग फूल का ना देक सेवा मुक्त फौजी अफसर ने कुल मिला के तेंसो दे करीव सिख फौजी जवाना ते अफसरां दे कतल किते जानदा खच्छा परगड कीता है। नोवा पत्वंते सिखां उत्ते वी कहर टठ आम हालतां दर समाज देतनाड लोग अपनी आर्थिक हैसियत दी बुदौलत विशेश हक सहूलता मान देहन। पर जद बहु गिंती वर्ग नू फिरकू हलका उठ पैंदा है ता कट गिंती पाइचारें देतनाड वर्ग दा उचेचा रुतबा इकको चटके नाल मिटी विचे रूल जानदा है। उदोना दी देश दे हाकमा नाल सांज अते नेडता दा मुल काणी कोड़ी वी नहीं रहा जानदा ते उना नू अपने पाइचारे दी होनी हंड़ोनी पै जानदी है। नवंबर चुरासी विचे दल्ली अते होर ना शेरां देतनाड सिखा नाल वी इहो भी थी। एक अर्बापती सिख सरदार मुखिंदर सिंग दी कहानी सब कुछ कैदंदी है। मुखिंदर सिंग दे नेरू परवार नाल बहुत ही गुड़े सबंसन। उस दा बंगला की सी प्राचीन वस्ता दा मानू अजाइब का रही सी। जिते उसने प्रातन हथे आरां आते कला मई करता दा बहु मुला खजाना एक अठा कार की रख्या होया सी। दो नवंबर दी स्वेड नू उस दी नीद हिंदू पीडादिया चांगरा अते ललकारया ने तोड़ी। उहो ते उस दी पत्निया जे बिस्त्रियां विच्छी सान जदों दंदनों दा हजूम उना दे कारविच को साया। हजूम ने उना दी अमीरी दा इनना लिहाज जुरूर किता के उना नू कोई जिसमानी नुकसान पहुंचाओंड दी बजाय कारविच्छों काड़े के गली विच तक दता। गली विच खलोते ओहो एहल बुत्तां दी तरह अपनी जीवन पार दी कमाई दियां चीकरा हुंदियां वेख दे रहे। सिख इतिहास दे चितर, बुद्ध दा बुथ, आद, सब कुझ साड के सुवा करदते जान दे खतरे ने तैन दन उस दी जान सूती रखी सी। उसने किसे नवी लिखी जा रही पुस्तक दा खरड़ा चुक्या थे उस दे के हिंदू दोस्त दे कैंट थे स्वीडन दे सफारत खाने दोरा पे जी गई कार विच बैट के सफारत खाने विच चला गया। तिन दिन उहो उत्थे ही शरनात थी बाणके बैठा रहा। देता जावेगा। पहली वार मेनु एह एह एहसास होया की नाजी जर्मनी अंदर यहुदियां थे दंग्याम नाल विन्ने पिवंडी जलगाओ मुरादाबाद रांचिया थे होरना थावा थे पार्ती मुसल्माना ने किस तरह महसूस किता होवेगा। पहली वार मेनु समझ पई के कतले आम कल्लू कारा थे नसल कुशी वरगे शवदां दे असली अर्थ की होंदे हन। दसमा फॉज बलॉण विच कीती गई देरी दा कांड। पॉज बलॉण दा फैसला ले जान्दाते इसनौं फूर्तिनाल सारे हिंसा ग्रस तावा थे तेनाद किता जान्दा। कलकत्ती अंदर अजेहा ही किता गया सी, कत्ती एक्तूबर नो देश अंदर सिख विरोधी हिंसा दी साब नालों पहली वारदात कलकत्ता शहर अंदर वाप्री सी, जथे स्वेरे 11 वजे दे करीब ही, जदो अजेंद्रा गांदी दे गंबीर रूप विच जखमी होन दी खाब गया सी, मारक उटाई तो वद के दासदे करीब सिखानो जानो मार गता गया सी, पर बंगाल सरकार ने हिंसा दी अगनो होर वद फैलंतों रोकन लई फूर्ती नाल फौज सद लई सी, बाद दो पैर टाई वजे दे करीब फौज ने शहर अंदर चार जसम बाल लेया सी, अत वरतारे प्रती जिमें लम्मी के सलवटी रखी, उस्तों उना दी नीत ते इच्छा साफ पर गठो जान दी है, दिली दे सिवल अधिकारियां ते राजसी हुकमराना ने पहला फौज तेनात करन दी मांगल लम्मा समा अंसुनी करी रखी, काफी चिराबाद जाके पारसरका द्वारा दिली दे कतले आम दी अधालती पर ताल करौन ले स्थापत किते के कमिशना ने इनी कू गाल निचक मनी है, पावे की उना इस दे कारना दी ते तक जान ते इस दी जिम्मेवारी निश्चित करन दे कार जितों साफ ताल मटोल किती है, आज जसी एह पाग पना नं में तक ही पढ़ांगे, तानवाद जी, वाहिगुर जी का खालसा, वाहिगुर जी की फते